इंडिया का जॉब मार्केट लास्ट कुछ सालों में बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो चुका है एंड अच्छी जॉब पाने के लिए आप लोगों को चाहिए एक अच्छा रेज्यूमे। अब अच्छा रेज्यूमे बनाने के लिए आपको चाहिए कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स। अब बहुत सारे लोग बहुत प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, बहुत सारे घिसे पिटे प्रोजेक्ट्स बनाते हैं। आज वाले वीडियो में मैं वही डिस्कस करने वाले हैं, कुछ ऐसे Project Ideas जो आपको बिल्कुल भी अपने रेज्यूमे में नहीं डालने हैं एंड कुछ ऐसे Project Ideas जो आप डेफिनेटली ऐड कर सकते हैं। अब जो गंदे Project Ideas हैं वो गंदे क्यों हैं मैं वो भी तुम्हें बताऊंगा, बिल्कुल एक डेमो भी दिखाऊंगा कैसे तुम अपने प्रोजेक्ट्स को अप्रोच कर सकते हो, कैसे Project Ideas बना सकते हो। मैंने बहुत सारे पॉडकास्ट किए हैं, मैंने बहुत सारे इंटरव्यूज़ किए हैं, मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से बात करी है, मैंने बहुत सारे हैकाथॉन्स को भी जज किया है लास्ट कुछ सालों में। And after all that I can tell you I know what is a good project and what is not a good project. तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So for those who don't know me, I am Nishant Chahar, I am currently building AlgoPrep and Tayyari, I am an ex Microsoft software engineer. जल्दी से अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रिसेंटली मैंने हायरिंग करी थी तैयारी के इंटर्न्स के लिए एंड मैंने बहुत सारे रेज्यूमे देखे, मतलब बहुत सारे। I have like gone through at least four five thousand profiles and उसमें से अच्छे से मैंने रेज्यूमे स्किम थ्रू करे थे वो एटलीस्ट फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड थे। तो तुम सोचो मैंने कितने सारे प्रोजेक्ट्स देखे हैं। सिक्स हंड्रेड रेज्यूमे में एटलीस्ट तीन प्रोजेक्ट्स थे, तो एटीन हंड्रेड प्रोजेक्ट्स मैंने देखे हैं एंड बहुत सारे प्रोजेक्ट्स कॉमन थे। एज इट इज़ लोगों ने कॉपी पेस्ट कर रखे थे, कोई एक ऑनलाइन कोर्स किया था उसमें से एज इट इज़ छाप दिया, उसमें थोड़ा सा भी चेंज करने का ट्राई नहीं किया। सबसे पहले सबसे ज़्यादा जो कॉपीड था वो तो था तुम्हारा क्रिप्टो करेंसी कन्वर्टर। बहुत सारे लोगों ने बना रखा था एंड कुछ भी नहीं भाई। अब ब्लॉकचेन को यूज करके प्रोजेक्ट्स बनाने बोलते हैं, लोगों ने ब्लॉकचेन को यूज करके तो प्रोजेक्ट्स बनाए नहीं है, बस क्रिप्टो करेंसी कन्वर्टर बना दिया, उसमें एक क्रिप्टो करेंसी से दूसरे में कन्वर्ट हो जाती है। दूसरा जो बहुत ज़्यादा कॉमन प्रोजेक्ट था वो था एक ई कॉमर्स वेबसाइट। हर दूसरे बंदे ने ई कॉमर्स वेबसाइट बना रखी थी, सेम लेआउट, सब कुछ same same flow, everything as it is, copy pasted, कुछ भी डिफरेंट नहीं, कुछ भी अलग चीज़ करने का ट्राई नहीं कर रखा था। तीसरी चीज़ जो बहुत ज़्यादा कॉमन थी वो थी एक चैट एप्लीकेशन। उसमें भी ढंग से लॉगिन, ऑथेंटिकेशन सारी चीज़ें नहीं ऐड कर रखी थी, बेसिक सा चैट एप्लीकेशन था, उसमें भी बहुत सारी चीज़ें मिसिंग थी। नेक्स्ट जो बहुत ज़्यादा लोगों ने बना रखा था, मैंने बहुत सारे रेज्यूमे चेक करे थे, उसमें फिफ्टी सिक्सटी परसेंट लोगों ने सेम चीज़ बना रखी थी एंड वो था तुम्हारा सोशल मीडिया क्लोन। कोई भी एक सोशल मीडिया उठाया, उसका क्लोन कर दिया एज इट इज़, ज़्यादा उसमें भी दिमाग नहीं लगाया। ट्विटर उठाया तो ट्विटर का क्लोन कर दिया। एंड भाई कुछ इनोवेट करने का भी ट्राई नहीं करते हैं, कुछ करने का भी ट्राई नहीं करते हैं। अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि ये प्रोजेक्ट्स बहुत ज़्यादा बेकार क्यों हैं। And last but not the least तुम्हारा to do app. To do app बना देते हैं बेसिक सा, बहुत ज़्यादा बेसिक टू डू ऐप बनाते हैं, उसमें अच्छे से मल्टीपल लॉगिन भी नहीं डालेंगे, मल्टीपल टीम वाली चीज़ें भी नहीं डालेंगे, बहुत बेसिक टू डू, कुछ भी नहीं ऐड कर रखा है। अब तुम्हें मैं जल्दी से दिखाता हूँ मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि ये सारे प्रोजेक्ट तुम्हें नहीं बनाने हैं। तुम मानोगे नहीं, तो मैं करके दिखाता हूँ, <laughs> ठीक है, सीधा तुम्हें करके दिखाता हूँ। अब तुम देखोगे यहाँ पे जो मैंने प्रोजेक्ट्स दो तीन दिखा रखे हैं ना, ये मैंने खुद बना के सारे देखे हैं, एक एक चीज़ देखी, उसमें सजेशंस दिए, चीज़ें चेंज करके देखी। अब अगर मैं देखूँ, इससे पहले एक बेसिक यही डेवलप करवा लेते हैं हम। अब कुछ नहीं करेंगे, सिंपल मैं तुम्हें बहुत बेसिक टू डू ऐप हमने लास्ट बात करी थी, मैं ऐसे बोलूँगा एक टू डू ऐप बनाने के लिए, ठीक है, क्रिएट अ टू डू।
List app for me with delete and add features with a good UI using, कौन सा यूज़ कर सकते हैं हम? मटीरियल यूआई यूज़ कर लेते हैं, मटीरियल यूआई।
भाई ने दे दिया इसको इनपुट, अब अपना काम करना शुरू कर देगा। Created a new directory, new React application बन रही है हमारी। क्रिएट रिएक्ट ऐप का इसने दे दिया है, क्रिएट रिएक्ट ऐप से नहीं इसने बेसिक इंस्टॉल कर दिया सारी चीज़ें। I open the project for you as well. As you can see node modules install हो चुके हैं। पैकेज डॉट जेसन में इसने सारी जो डिपेंडेंसीज है वो सारी इंस्टॉल कर ऐड कर दी हैं। ठीक है, यहाँ पे टर्मिनल भी खोल लेते हैं अपना। अब थोड़ी देर के लिए पॉज कर देते हैं इसको, शायद थोड़ा होने में टाइम, पॉज नहीं करते हैं, देखते रहो तुम साथ साथ चीज़ें ऐड करता जा रहा है। रीडमी डॉट एम इसने डाल दिया है पूरा। <laughs> रीडमी तो क्रिएट रिएक्ट ऐप वाला ही है, डाला कुछ नहीं है। क्रिएट रिएक्ट ऐप अपना इंस्टॉल हो चुका है, इसने index dot H T M L भी लिख दिया है। तो एज यू कैन सी इसने क्रिएट रिएक्ट ऐप वाला काम कर दिया है। इसने index dot file H T M L file देख लिया, ऑलरेडी है, उसमें चेंजेस करना स्टार्ट करेगा। मेरे को कुछ इंस्टॉल करने कह रहा है, मैं इंस्टॉल कर देता हूँ। मटीरियल यू आई की कुछ आइकन्स वगैरह इंस्टॉल करने हैं वो हो जाएंगे। And let's keep it running. It internally it is using Claude 3.0, Sonnet use कर रहा है, and we can even change it to Cascade base and G P T four O. तो तुम्हारे पास ये चूज़ करने का ऑप्शन होता है कौन सा तुम्हें यूज़ करना है। तो एडिटेड वाला इसने एक लिख भी दिया फाइल, सोर्स फाइल में हम जाएंगे, यहाँ पे तुम देखोगे app dot C S S index app edited वाला भाई ने कहाँ डाला है, एक्सेप्ट कर देते हैं। बन गया वैसे अपना टू डू, मैंने सारे चेंजेस एक्सेप्ट ऑल कर लिया। I last it to run the app and तुम देखोगे मैंने एक भी लाइन कोड नहीं करी है, एक भी लाइन कोड नहीं करी है मैंने। So this is done. We'll just open our browser and as you can see it is running and create React app to do list is done. Hello, I am Nishant. Basic functions हमारे ऐड हो गए and we can even ask it to change more thing, add new to dos, delete to dos, use enter, blah blah blah. मैं इसका UI improve करने के लिए बोल सकता हूँ, UI भी improve कर देगा और भी बहुत चीज़ें कर देगा। But I am showing you कि जो basic projects हैं, it took me 2 या 3 minutes to create that project and you are adding that to your resume to impress a recruiter. Think about it, think about it for a moment कि कौन, कौन ही impress हो रहा है। अब तुम्हें एक और एग्जांपल दिखाता हूँ। चलो ये वाला तुमने कहा कि हमने क्रिएट रिएक्ट ऐप बना दिया था, सी डी डॉट डॉट करते हैं, प्रोजेक्ट्स पे जाते हैं, इसको बंद करते हैं, एक नया बना लेते हैं हमने। ठीक है, नया बनाया। अब हम इसको बोलेंगे क्रिएट एक क्रिप्टो करेंसी कन्वर्टर। मैंने बताया बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट यूज रखा है। Create a crypto currency converter, use material UI to create the UI for the website and also show the graph for each currency for the past 1 week, ups and downs. बहुत layman terms में लिखा है। Let's see if it can create or not.
इसने टू वाले में चेंज करना स्टार्ट कर दिया, बट कोई नहीं, इसको इसमें चेंज करने देते हैं। तो इसने देख लिया कि इसको ये एपीआई कॉल्स के लिए चाहिए, रिचार्ज ग्राफ के लिए चाहिए, and material UI already installed है, तो मैंने इसको जो जो परमिशन चाहिए थी दे दे रहा हूँ, एक्सेप्ट कर दिया। मैं देखना कुछ भी कोड नहीं करूँगा, you have the screen recording in front of you, editor इसको बस टू थ्री एक्स कर देगा, ज़्यादा कट्स वट्स नहीं होंगे इसमें। एंड कंपोनेंट भाई ने बनाने शुरू कर दिया, इसने एक कंपोनेंट अलग से बना लिया, इसमें दो तीन कंपोनेंट बनाएगा। इवन सी द डिफरेंस, जैसे पहले ऐप डॉट जे एस में क्या चीज़ें थी, अब ऐप डॉट जे एस में क्या है, क्या क्या है, सारे डिफरेंसेस वगैरह देख सकते हैं। हमें कुछ खुद चेंजेस करना है तो खुद भी कर सकते हैं, कॉन्टेक्स्ट चाहिए, कुछ भी करना है, सब कुछ we can do everything whatever we want, but if you don't want to do anything then it it will do it for you. Mostly चीज़ें सारी करके दे देगा। And the cryptocurrency converter is ready. We have added one Bitcoin to US dollars. We can add Ethereum to US dollars. We can add it to Euro. We can add it to Japanese yen, and we can ask it to change different things. इसके साथ साथ लास्ट एक वीक का प्राइस का ग्राफ भी दिखा रहा है। Your basic cryptocurrency converter is ready. See, कितना टाइम लगा? बिल्कुल टाइम नहीं लगा। That's why I am telling you guys कि कोई भी अगर आप प्रोजेक्ट्स कॉपी कर रहे हो या फिर बहुत बेसिक प्रोजेक्ट्स अपने रेज्यूमे में ऐड कर रहे हो, that will not help you out in some time. As A I is improving, ये वाले जो ईजियर टास्क है ना, ये हो जाएंगे। अब इस कोड में कुछ एरर आ जाता, मतलब बेसिक एरर तो भाई ने हमारा वैसे ही सॉल्व कर दिया, कुछ इसके अंदर और चीज़ें ऐड करनी पड़ती और इन डेप्थ चीज़ें ऐड करनी पड़ती, कुछ भी करना पड़ता तो उसमें नॉलेज चाहिए थी। कोड में कोड में चेंजेस करने होते तो नॉलेज चाहिए थी, इसको क्या कमांड देनी है, कैसे बनवाना है, उसमें नॉलेज चाहिए होगी। तो बहुत सारे काम एआई तुम्हारे करने लग जाएगा। मैं तुम्हें डराने के लिए नहीं कह रहा हूँ, बट मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि इस चीज़ से हमें इंप्रूव होना है, बेटर होना है। ये सारी चीज़ें कर देगा। तुम्हें कोई लाइब्रेरी नहीं आती है, लाइब्रेरी समझ के बता देगा। तुम्हें कोई समझ चीज़ नहीं समझ नहीं आ रही, वो तुम्हें करके दे देगा। And definitely try Windsurf, I think काफ़ी क्रेजी था। I have been using it for a long time now, मतलब मेरे को एक दो हफ्ते हो गए हैं, मेरे को अर्ली एक्सेस मिल गया था इसका, जब से मैं इसको यूज़ करके देख रहा हूँ। पूरा इसके पास कॉन्टेक्स्ट होता है कोड बेस का, अगर तुम अपने कोड बेस का इसको कॉन्टेक्स्ट देते हो, उसमें चेंजेस करवाने के लिए बोलते हो तो कर देता है। जो तुम्हारा ग्रंट वर्क होता है ना, ग्रंट वर्क, वो सारा कर देता है ये। तो एंट्री लेवल सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की जॉब्स में थोड़ी दिक्कत आने वाली है अगर तुम्हारे पास स्किल्स नहीं है। अगर तुम रो रहे हो जाके कमेंट सेक्शन में कि भाई मेरी तो जॉब चली जाएगी, तो जाएगी जाएगी अगर तुम स्किल्स नहीं सीखोगे तो। पहले तो थोड़ी प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग सीख लो, काफ़ी काम आने वाली है। As you can see most of the task can be done by prompt engineering. First ये था, डराने की डराने के लिए नहीं बनाई है वीडियो, बताने के लिए बनाई कि A I tools have improved so much, so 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 much कि now you can create these basic things very easily.
ठीक है, तो बेसिक प्रोजेक्ट्स अपने रेज्यूमे से बिल्कुल हटा दो। अगर तुम चाहोगे तो डेफिनेटली खुद भी ट्राई करना, बाकी जो मैंने तुम्हें तीन बताए थे वो भी बना देगा। इसमें तुम इंप्रूवमेंट्स कराना चाहोगे वो इंप्रूवमेंट्स भी कर देगा। ऑल्सो अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम्हारे पास स्किल्स ही नहीं है, तुम्हें समझ नहीं आ रहा है कि मैं कहाँ से चीज़ें सीखूँ, क्या करूँ, बेसिक तुम्हें कोडिंग आनी चाहिए to build projects, to go to hackathons, definitely check out AlgoPrepX. यहाँ पे तुम्हें D S A, L L D, front end, back end सारी चीज़ें सिखा दी जाती हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग भी सिखाया जाता है तुम्हें, all at a price point of twenty five hundred rupees for one year. तो तुम जाके ये सारे कोर्सेज एक साथ एक्सेस कर सकते हो, कम्युनिटी का एक्सेस कर सकते हो एंड बहुत सारी और चीज़ें हैं। Go check out, the link is in the description. अब अपने अच्छे वाले प्रोजेक्ट्स के पार्ट पे आ जाते हैं। तो Windsurf क्या है यार? Windsurf एक तुम्हारा कोड एडिटर है जिसके अंदर ए आई इनबिल्ट है। अब ए आई इनबिल्ट का बस ये मतलब नहीं है तुम्हारे पास चार्ट का ऑप्शन है, इसके साथ साथ ए आई एजेंट्स बहुत एक नई चीज़ आई है। इसमें ए आई एजेंट्स एंड कोपायलट दोनों का इंटीग्रेशन बहुत मस्त सा किया हुआ है। I been using this to create small small projects for the past one one and half weeks. So अब आ जाते हैं अपने मेजर पार्ट पे। क्या तुम ऐसे Project Ideas बना सकते हो, कैसे, क्या ऐसे Project Ideas अपने रेज्यूमे में ऐड कर सकते हो? इसकी थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी इससे ज़्यादा है, इसमें तुम्हें थोड़ा टाइम लगेगा। अगर तुमने रिसेंटली कोडोलियो के बारे में नहीं सुना है तो डेफिनेटली सुनना। It is a very good like side project company, whatever you can say. Siddharth मेरा दोस्त है, उसने बनाना स्टार्ट किया, मैंने रिसेंटली ट्राई आउट किया, it's very good, definitely check it out. उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। But first project is that only. तुम सिमिलर कुछ एक वेबसाइट बना सकते हो जहाँ पे तुम डिफरेंट जो तुम्हारे hacker rank, hacker earth, LeetCode, इन सब के ए पी आईज को कॉल करके उनसे डेटा फेच करके एक अलग से डैशबोर्ड बना सकते हो जहाँ पे सारे के सारे तुम शोकेस कर सकते हो अलग अलग रेटिंग्स, रैंकिंग्स दूसरे दूसरे प्लेटफॉर्म्स की। एंड इससे प्रॉपर एक प्लेटफॉर्म तुम बना सकते हो जहाँ पे दिखा सकते हो लोगों को कि how they are performing as compare to others. तुम अलग अलग डोमेन्स के भी ऐड कर सकते हो, फॉर एग्जांपल कैगल का तुम ऐड कर सकते हो, जी सॉक रिलेटेड कुछ सिमिलर डैशबोर्ड बना सकते हो and that you can deploy as well ताकि लोग यूज़ कर पाएँ। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिप्लॉय करने हैं प्रोजेक्ट्स। बस अपने रेज्यूमे में ऐड करने के लिए तुमने गिटहब पे डाल दिया है, जो लाइव लिंक अवेलेबल नहीं है उससे कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। ट्राई डिप्लॉइंग इट। तुम्हारे पास फायरबेस है, तीन प्रोजेक्ट तुम फ्री में उसमें ऐड कर सकते हो। तुम्हारे पास इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, नेटलीफाई पे तुम कर सकते हो फ्री में, इसके अलावा तुम वर्सल पे कर सकते हो और भी बहुत सारे हैं जहाँ पे तुम्हें फ्री ऑप्शंस मिल जाते हैं। थोड़े बहुत पैसे खर्च कर लो भाई, थोड़े बहुत पैसे खर्च कर लो, मैं बता रहा हूँ सात सौ आठ सौ रुपये ज़्यादा नहीं होते हैं। तुम्हें दस डॉलर में Windsurf वाले का प्रो वर्जन मिल जाएगा। दस dollar is eight hundred rupees. एक बार पिज्ज़ा खाने जाओगे बाहर तो तुम खर्च कर देते हो। यूज़ करो इसको महीने में, प्रोजेक्ट्स बिल्ड करो, अच्छी अच्छी चीज़ें बनाओ। क्या पता तुम्हारा कोई एक बढ़िया सा आइडिया हो जिसको तुम बहुत टाइम से कोड नहीं कर पा रहे तो उसको कोड करो। Use A I, get better with it. जितना ज़्यादा यूज़ करोगे, जितना जल्दी उसको अडाप्ट करोगे, उससे उतना फ़ायदा है। <laughs> मेरे को भी लग रहा था भाई सब फैफ है, बट फैफ नहीं है भाई। Things are moving so fast, so crazy.
that after some time जो भी लोग हैं जो इसको इग्नोर कर रहे हैं वो कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पाएंगे हम कहाँ पहुंच चुके हैं। तो इग्नोर नहीं करना है, ठीक है, एम्ब्रेस करना है, यूज करना है, सीखना है चीज़ों को। सेकंड, एक तुम चैट ऐप बना सकते हो, बट चैट ऐप में बहुत सारी चीज़ें क्या मिस कर देते हैं लोग, इंक्रिप्शन ऐड नहीं करते हैं। तुम end to end encryption add करके एक चैट ऐप बना सकते हो, इसके साथ ऑथेंटिकेशन उसमें ऐड कर सकते हो, तो काफी सारे अलग अलग फीचर्स भी ऐड कर सकते हो। लोग जनरली क्या करते हैं, जो चैट एप्लीकेशन बनाते हैं उसमें बस तुम टेक्स्ट कर सकते हो, इसके अलावा तुम फाइल शेयरिंग का देख सकते हो, फाइल शेयरिंग कैसे हो सकती है, फाइल शेयरिंग इंक्रिप्शन कैसे होता है, फोटो शेयरिंग कैसे होता है, फोटो शेयरिंग में इंक्रिप्शन क्या होता है, कौन से डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंक्रिप्शन होते हैं, एक इंक्रिप्शन दूसरे इंक्रिप्शन से कैसे बेटर होता है, ये सारी चीजें बहुत अच्छे टॉकिंग पॉइंट्स भी अगर तुम एक इंटरव्यू देने जा रहे हो, and can be a very niche skill as well. अगर तुम किसी एक चैट एप्लीकेशन या चैट कंपनी को जाकर अपना रेज्यूमे दोगे, बहुत सारी कंपनीज हैं यार, बहुत सारी कंपनीज हैं जहाँ पे chat as a functionality use होती है, you can be a really good asset to them. तो this is a second project idea. Don't build a basic chat app, build a chat app with encryption and the ability to add photos, videos, etc., XYZ things जो तुम ऐड कर सकते हो, and different type of encryption सीखो, काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। तो दो Project Ideas हमारे ये हो जाते हैं। थर्ड, एक गेम टाइप का ही है, मतलब ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा बिल्ड करना, बट स्केल करने के लिए तुम्हें थोड़ी बहुत पढ़ाई करनी पड़ेगी। एक मल्टीप्लेयर क्विज आप बना सकते हो, अपने कॉलेज के लिए बना दो, अपने दोस्तों के लिए बना दो, and multiple people can come there and play. तुम्हारा ऑनलाइन लीडर बोर्ड होगा, तुम एक एआई को इसके बैक एंड भी ट्रेन कर सकते हो, जिस, जिसके साथ लोग मल्टीप्लेयर वर्सेस वाला गेम खेल सकते हैं विद एन एआई। एआई बहुत कंपेरेटिवली चीप होता जा रहा है, ठीक है। तुम पाँच डॉलर अगर ऐड करते हो चैट जीपीटी के लिए तो भाई वो बहुत ज़्यादा टाइम तक चलते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम तक। तुम मल्टीपल एपीआई रिक्वेस्ट मारोगे, बहुत सारी चीज़ें करोगे, उसके बाद भी तुम्हारे पैसे बच जाएंगे। तो डेफिनेटली ट्राई इट आउट यार, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये खर्च करने में डरो मत। जब तक तुम ट्राई नहीं करोगे, ये सारी चीज़ें खर्च नहीं करोगे तो एक्चुअली सीख नहीं पाओगे। तो मल्टीप्लेयर जो तुम क्विज गेम बना रहे होगे ना, उसमें तुम्हें काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है, बहुत सारी चीज़ें तुम्हें सीखने को मिलेंगी। एक तो तुम ए पी आईज कैसे कॉल कर सकते हो, चैट जीपीटी के साथ कैसे आउटपुट आएगा, उसको तुम एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में कैसे ले सकते हो, या फिर कोई और तुम्हें अगर, अ, ए आई यूज़ करना है उसको तुम यूज़ कर सकते हो, and you can make a really good game. इसके साथ साथ स्केल, मल्टीपल यूजर्स कैसे हैंडल करने होते हैं, मल्टीपल यूजर्स अगर प्लेटफॉर्म पे एक साथ आ रहे हैं तो लैग नहीं होना चाहिए। सब चीज़ें ऑटो स्केल मत करना, ए डब्ल्यू एस को तुम यूज़ कर सकते हो, क्लाउड पे होस्ट कर सकते हो, ए डब्ल्यू एस पे सीख सकते हो कैसे चीज़ें वर्क करती हैं, and you will learn so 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 much. But सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जितने भी मैंने Project Ideas बताए हैं सारे तुम्हें बनाने हैं एंड साथ साथ डिप्लॉय भी करने हैं। डिप्लॉय नहीं करोगे तो आधी चीज़ें तुम सीख ही नहीं पाओगे। फोर्थ हमारा आता है एक्सपेंस ट्रैकर। अब तुम अपने लिए, अपने दोस्तों के लिए एक एक्सपेंस ट्रैकर बना सकते हो, एक वेब ऐप बना सकते हो, फिर एक एप्लीकेशन बना सकते हो जिसको तुम प्ले स्टोर पे भी डाल सकते हो। जरूर डालना अगर तुम बनाओ तो। अब स्प्लिटवाइज सब लोग यूज़ करते हैं, स्प्लिटवाइज के साथ और सारी बहुत फंक्शनैलिटीज है तो जो तुम ऐड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, तुम अपने पैसे कहाँ खर्च कर रहे हो, अलग-अलग ए पी आईज को यूज़ करके तुम देख सकते हो, या फिर अपनी स्टेटमेंट ऐड करके देख सकते हो कि तुमने कौन सी चीज़ में कितने पैसे लगाए। फॉर एग्जाम्पल, तुमने जोमैटो पे कितने पैसे खर्च किए, स्विगी पे कितने पैसे खर्च किए, जेप्टो पे कितने किए, इसमें तुम्हारी जो प्रोसेसिंग फीस थी या फिर हैंडलिंग चार्जेस है, तुमने हैंडलिंग चार्जेस में कितने पैसे अपने लगाए। ये सारी इन्फॉर्मेशन को तुम ट्रैक कर सकते हो, तुम देख सकते हो, तुम मंथली, मंथली अपना जो बजट है कैसे सेग्रीगेट करते हो, कहाँ पे तुम पैसे सेव कर सकते हो। It will be a very good project, people need this and This can definitely add something in your resume. And इसके साथ साथ तुम डेटाबेस में क्या यूज़ करोगे, डेटा को स्टोर कैसे करोगे, इसके बारे में तुम बहुत सारी चीज़ें पढ़ोगे। अगर तुम्हें मोबाइल पे एक बेसिक डेटाबेस ऐड करना है, तुम कौन सा डेटाबेस ऐड कर सकते हो जो इन मेमोरी हो, एसक्यूलाइट के बारे में पढ़ सकते हो तुम, फायरबेस के बारे में पढ़ सकते हो, नेटवर्क पे तुम डेटाबेस कैसे ऐड कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें यार, इन डेप्थ जाके अगर इसको भी बनाओगे तो बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें सीखने को भी मिलेंगी तुम्हें। Last but not the least, मैं बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, तुम्हारे भी बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। एक तुम ऐप बना सकते हो जो तुम्हारे इमेजेस को कन्वर्ट करेगा सर्चेबल टेक्स्ट में। बहुत ईजी है, टफ नहीं है, एआई काफ़ी आराम से ये चीज़ कर देता है। अब बहुत सारी तुम्हें ओपन एपीआईज मिल जाएंगी, google की खुद की google विजन एपीआई है जिसको तुम यूज़ कर सकते हो for text extraction. Text extract करके तुम प्रॉपर सारे नोट्स को chapter wise, class wise classify कर सकते हो, उसमें सर्च का ऑप्शन दे सकते हो। जब तुम्हारे बाद में एग्जाम्स वगैरह आ रहे हो तो कन्वर्ट करके उससे तुम क्विज भी बना सकते हो। You can relate like link the two projects, the last project I talked about, and create a quiz for you to like practice once you have completed some topics, right. तो ये काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट हो सकता है, टाइम लगेगा but this can also be a good hackathon project. अगर हैकाथॉन की बात आई है तो मैं डेफिनेटली तुम्हें यही बोलूँगा कि हैकाथॉन्स में जाओ, बढ़िया बढ़िया प्रोजेक्ट आइडियाज सोचो, बनाओ। You can use Windsurf too. The link for that is in the description. I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। Windsurf तो काफ़ी क्रेजी है, definitely check it out. The link is in the description and do check out AlgoPrepX. मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए।